दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके, और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं, और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। क्यों अमेजिंग है उसके लिए वीडियो को आपको एंड तक देखना होगा, ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, इसीलिए वीडियो को आपको एंड तक देखना है। ओके, तो दोस्तों आज की एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। ओके, इसके लिए वीडियो को आपको एंड तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। और इस एप्लीकेशन की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों आज की जो वीडियो है वो क्यों अमेजिंग है मैं बताता हूँ। आज की वीडियो में जो एप्लीकेशन है वो उस एप्लीकेशन की मदद से आप कहीं का भी एसी अगर आप कंट्रोल करना चाहते हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम ऐसा है जिसको आप रिमोटली एक्सेस करना चाहते हैं, तो इस एप्लीकेशन की मदद से आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कि मेरा एम आई का फ़ोन है। ओके दोस्तों, आपका कोई और फ़ोन हो तो आप क्या कर सकते हैं, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आप जैसे ही इसे खोलेंगे और आपके पास जैसे कोई एसी है और उसका रिमोट आपका ख़राब हो चुका है, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे एसी का ऑप्शन गिवन है। ओके, AC के ऑप्शन पे गिवन पे क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे आप कंपनी डाल देंगे। जैसे कि मेरा जो एसी है वो लॉयड कंपनी का है, मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और मैं इस पे ये ऑप्शन आ जाएंगे point your phone at the device, यानी कि जो भी डिवाइस है उस पर आपके फ़ोन को इस तरीके से पॉइंट करना है ताकि जो अपर बॉडी है वो, जैसे आप रिमोट पे क्लिक करके करते हैं ऊपर की तरफ एक लाइट होती है उसको पॉइंट करते हैं। ओके, ऐसे ही आपने क्लिक करना है। अगर ये काम करता है तो ये काम करेगा। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, डिड इट वर्क, ये क्या काम किया, मैं बोल दूंगा नो। फिर दोबारा मुझे इस पर क्लिक करना है, ये भी काम नहीं किया, नो। और इस पर फिर से क्लिक करूँगा, क्या ये काम किया, नो। देन फिर से क्लिक करूँगा, नो। तब तक करना है जब तक आपका ये काम नहीं कर देता। और जैसे ही आपकी डिवाइस कनेक्ट हो जाती है, यानी कि आपका फ़ोन, आपका जो एसी है चालू बंद हो जाता है, तो आपका यानी कि वो सक्सेसफुल हो चुका है। अभी नो चल रहा है हमारा, हम इस तरीके से करते रहेंगे इसे। ओके, और देख लेते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है इसका पॉइंट आपको अपर पॉइंट जो है एसी की तरफ ही होना चाहिए। और अगर आप ज़्यादा डिस्टेंस में हैं तो थोड़े पास आके चेक कर सकते हैं। ओके, चलिए अभी हम थोड़ा पास आके चेक कर लेते हैं, देखते हैं क्या होता है। क्या ये काम किया? नहीं।
इस तरीके से हमें बार बार चेक करना है और सारे चेक करना है। और जैसे ही वो देखिए अब ये मेरा कनेक्ट हो चुका है, मैं यस कर दूंगा। अब देखिए टेम्परेचर इसने बताना स्टार्ट कर दिया है। ओके, अब मैं जैसे ही इसका टेम्परेचर बढ़ाऊंगा और AC का टेम्परेचर भी बढ़ता जाएगा। टेम्परेचर बढ़ाना है तो टेम्परेचर बढ़ा सकता हूँ मैं, इसको रेट कर सकता हूँ, रेटस फाइव स्टार वो आपके ऊपर है, रिमाइंड मी लेटर। और आप जिस तरीके से यहाँ का टेम्परेचर कम या ज़्यादा करेंगे, पावर ऑन, देखिए पावर ऑन कर यानी कि बंद करते ही बंद हो गया। और जैसे ही मैं इसे चालू करूँगा देखिए ये पावर चालू हो चुका है। इस तरीके से काम करता है। पावर ऑन ऑफ ये आपके ऊपर पूरी तरीके से डिपेंड रहता है। और ये इस तरीके से आप अपना AC कंट्रोल कर सकते हैं अगर आपका रिमोट ख़राब हो चुका है तो। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, और भी बहुत सारे मोड के ऑप्शन पे जाएंगे आप, मोड ऑन ऑफ किस तरीके से आपको चेंज करना है वो आप अपनी तरीके से चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन पूरी तरीके से काम करती है। ओके दोस्तों, फ़ैन अगर बढ़ाना है, टेम्परेचर अगर बढ़ाना है, तो ओवरऑल ये एप्लीकेशन आपको इस तरीके से काम करके देगी। मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। मुझे बहुत अच्छी लगी ये पर्सनली एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन की मदद से आप कोई भी AC का टेम्परेचर ईजिली मैनेज कर सकते हैं। तो अच्छी लगी हुई एप्लीकेशन तो लाइक ज़रूर करना है आपने वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। बहुत जल्द हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस ऐप की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।